स्ट्रीट पे मिलने वाली कचौड़ी सब्जी वाली जो सब्जी होती है, इसे हम पूरी, पराठा, फरे जिसके साथ भी खाएंगे ना, लगता है बहुत टेस्टी और बनता है झटपट से। तो चलिए करते हैं बनाना स्टार्ट। तो सबसे पहले लेंगे 5 से 6 कली लहसुन की, 1.5 इंच अदरक, 2 हरी मिर्ची। मिर्ची आप अपने स्वाद के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और नेक्स्ट डालेंगे इसमें हाफ टी स्पून जीरा। तो इन सबको थोड़ा सा पानी डाल करके ग्राइंड कर लेंगे और मसाला है रेडी। अब नेक्स्ट हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें हम 4 टेबलस्पून डालेंगे सरसों का तेल। सरसों के तेल में ये बहुत टेस्टी लगता है। छौंक लगाएंगे हम 1/4 टीस्पून राई, एक तेज पत्ता और 2 हरी मिर्ची। हरी मिर्ची का छौंक तो फ्रेंड्स ज़रूर लगाइएगा, स्वाद बहुत अच्छा आता है। जैसे ही मिर्ची रंग बदलने लग जाए, इसके बाद हम इसमें छौंक लगा देंगे एक बड़े साइज़ का या फिर 2 मीडियम साइज़ के प्याज को रफली चॉप करके। इसे डालने के बाद चलाते हुए जब तक कि ये गोल्डन नहीं हो जाता तब तक इसे हम भुनेंगे। एकदम डार्क वाला गोल्डन नहीं चाहिए, बस जैसा गोल्डन होना स्टार्ट होता है तो देखिए इसी तरीके से। जब ऐसा हो जाए तो जो हमने ग्राइंड करके मसाले रखे थे वो डाल देंगे। मैंने एकदम फाइन पेस्ट नहीं बनाया, थोड़ा दरदरा सा रखा है। और थोड़ा सा पानी डाल देंगे जार को क्लीन करके। एक बड़े साइज का एकदम रसीला वाला टमाटर डाला है, छोटे हैं तो 2 डाल दीजिए। स्वाद अनुसार नमक, टमाटर के बाद वही डालती हूँ मैं। 1/4 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, 1/4 टीस्पून धनिया जीरा पाउडर जो एक साथ पीस करके रखा है मैंने, 1/4 टीस्पून जो भी सब्जी मसाला, गरम मसाला आपके पास है वो डालिए, और 1/4 टीस्पून हल्दी डाला है मैंने। फ्रेंड्स हल्दी का कलर भी थोड़ा डार्क दिख रहा होगा, तो मम्मी मेरे यहाँ पे क्या करती हैं, हल्दी में सरसों का तेल और मिर्ची मिला के रख देती हैं। इससे क्या होता है कि हल्दी में कीड़े या फंगस कुछ भी नहीं लगता है। आप जब तक हल्दी खत्म ना हो जाए आराम से यूज कर सकते हैं। क्या आप लोग के घर में भी ऐसा करते हैं? तो जरूर कमेंट करके बताइएगा। और आते हैं हम लोग रेसिपी में वापस। तो मसाले में मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है। इसे हम मीडियम टू लो फ्लेम पे 10 से 15 मिनट तक भुनेंगे, जब तक कि मसाले से ऑयल ना निकलने लग जाए। देखिए इस तरीके से, और टमाटर अच्छे से गल जाए यानी कि मेल्ट हो जाए। अब इसमें नेक्स्ट हम डाल देंगे चॉप किया हुआ हरा धनिया। इसे मसाले में जरूर डालिएगा, बहुत टेस्टी लगता है। तो नेक्स्ट अब इसमें हम डालेंगे बॉयल करके ठंडा करने के बाद जो आलू होता है ना, थोड़ा हार्ड हो जाता है वो, और इसे हाथ से इसी तरीके से फोड़ के डालना है, कट करके नहीं डालना है, क्योंकि जो स्ट्रीट पे कचौड़ी सब्जी मिलती है वैसी ही एकदम सब्जी बनानी है, तो इसी स्टाइल में डालिएगा। इसे डालने के बाद हम इसे चलाते हुए भुनेंगे लो फ्लेम पे लगभग 10 मिनट तक। जब ये अच्छे से भुन जाएगा, खुशबू भी बहुत अच्छी आने लगती है और साइड साइड से हल्का हल्का आपको लगेगा कि ऑयल मसाले रिलीज करने लग गए हैं। तो जब वैसा दिखने लग जाए उसके बाद इसमें हम डाल देंगे जितनी आपको ग्रेवी रखनी है उस हिसाब से पानी डालिएगा। फ्रेंड्स ये सब्जी मुझे फरे के साथ भी बहुत टेस्टी लगता है। और फरे कैसे बनाते हैं आपको अगर नहीं पता है तो लिंक मैं ऊपर डाल दूंगी, आप जाकर के देख सकते हैं। इसमें मैंने डाला है 1.5 ग्लास पानी, क्योंकि आलू बॉयल्ड है तो ग्रेवी गाढ़ी हो जाएगी, और जब इस सब्जी को बना के कुछ देर के लिए रख देते हैं तो भी ग्रेवी अपने आप थोड़ा और थिक हो जाता है, तो इसीलिए थोड़ा वाटरी अभी हम इसे रखेंगे। इसे हम अच्छे से पका लेंगे यानी कि उबाल लेंगे।
10 मिनट तक के लिए मीडियम फ्लेम पे। तो 10 मिनट बाद कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा। ग्रेवी देखिए अभी इस तरीके से दिख रही है। जब थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो और भी गाढ़ा यानी कि थिक हो जाएगी ग्रेवी। तो इसी स्टेज पे इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा चॉप किया हुआ हरा धनिया। हरे धनिए की वजह से इस सब्जी की टेस्ट बहुत अच्छी आती है फ्रेंड्स। बहुत ही सिंपल सी सब्जी है, लेकिन आप एक बार ज़रूर बना के खाइएगा, मुझे तो पूरा यकीन है फिर आप भी इसे बार बार बनाएंगे। जब भी मन करे झटपट से इसे पूरी कचौरी या फिर फरे के साथ, मुझे तो ये सब्जी फरे के साथ भी सबसे ज़्यादा पसंद है। लोग फरे के साथ चटनी खाना ज़्यादा पसंद करते हैं, पर मुझे ये सब्जी बहुत पसंद है। तो बस इसे अच्छे से धनिया मिला करके ये है एकदम रेडी खाने के लिए। और जिसके साथ पसंद है आपको वो बना करके उसके साथ खाइए। बहुत इजी रेसिपी है और आलू तो हर किसी के घर में होता ही है, झटपट से बन जाने वाली सब्जी भी है ये। तो बनाइए, खाइए, रहिए बहुत खुश और रखिए अपना खूब ख्याल। और ये सारी रेसिपी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगी। मेरी रेसिपी आप सभी को अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब भी जरूर करिए फ्रेंड्स। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट रेसिपी में।